जनाब भामीद हैंडी काकाण। जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है, शहीद अपनों में जोजफ का नाम आता है। कलीसिया का मुहाफिज दुलारा साथी था, मुसीबतों में दुखों में हमारा साथी था। हरेक उसकी बड़ाई के गीत गाता है, शहीद अपनों में जोजफ का नाम आता है। हवारियाने मसीहा का हम नशी जोजफ, थाकलवरी की रिवायत का जान नशी जोजफ, वो पाशका की अलामत उमीद लाता है, शहीद अपनों में जोजफ का नाम आता है। वो आज तक भी हमारे दिलों में जिन्दा है, के उसकी याद से अपना जहां ताबिन्दा है, गरीब लोगों को वो आज भी लुभाता है। शहीद अपनों में जोजफ का नाम आता है, जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है, शहीद अपनों में जोजफ का नाम आता है। बिश्रब जान जोजफ एक अजीम मजबी रहनमा थे, अजीम शक्सियत के मालक, मदबर, सकालर और किस्चर मस्लम डायला के जबदस्त हामी थे और हमारे लिए एक आला नमोना है। उन्हों ने पाकस्तान का एक ऐसा खाब देखा और ऐसा विज़ रखते थे कि जिसमें पाकस्तान में बसने वाले तमाम शहरियां को मसावी हकूक और फ्राइज मिलें और किसी फर्ज को भी मेंस्ट्रीम से अलाग ना किया जाए। और हम सब एक कौम बनकर मजब रंग या नसल के नाम पर किसी किसी की तफरीक ना की जाएं। और इसलिए वे उन तमाम कवालीन के खलाफ थे जिन में डिस्क्रिमिनेशन जा सेपरेशन का उनसर नजर आता था। और मसाल के तो पर जैसे सेपरिटर एलेक्रिट थे तो उसके खलाफ थे जब शनाहती कार में मजबी खाना के अंदराज का एलान हुआ तो बिश्प जाओ जजजफ ने उसकी बहुत मजहमत की। बिश्प जजफ पाकस्तान में मजबी अकलियतों पर होने वाले जल्म के खलाफ थे और रुचाते थे कोई कानून ऐसा ना बनाया जाए जिससे मजबी अकलियतों को मेंस्ट्रीम से लग किया जाए और उनके साथ गहर मुनसफ़ाना सिलुक बरता जाए आप बेहन लमजब हमांगी और अवदारी के जब्द सामी थे और आप जब नाइटिन एटी फाइब में पाकस्तान में बनने वाले नैशनल कमिशन फर किश्चन मसम्डेयलाग जो के पोप जान पाल की हदायत पर यहां पर कायम किया गया था उसकी पहले चेर्मेंट थे और मुझे इस रापत कमिशन का एग्जेकटिव सेक्टरी मकरर किया गया बिश्चन जोष्च की खित्मात हमेशा याद रखी जाएंगी और उनकी सोच को ना सिर्फ कावमी बरके बेहद पजीराई हासल होई बिश्चन जोष्च की कियादत और उनकी आला ख्यालाथ हमारे दिलों में रहेंगे और हमारी रहनमाई करते रहेंगे। बिशिफ जान जोजफ को खुदा आराम बख्षे। फादर जेम सिनन ओपी। बिशिफ जान जोजफ इस सदी में इन्सानी हकूप के लिए जिद्व जोहत करने वाले अजीम काइद हैं। उन्होंने अपनी तमाम जिन्दगी ना सिर्फ मसीहियों बलके मुसल्मानों, हिंद्गों और पाकिस्तान में बसने वाले तमाम अकलियतों के लिए हम आहंगी और खिद्मत में गुजार दी। अपनी इन सरगरम कोशिशों में उन्होंने छे मईए 1998 को अपनी जान का नजराना पेश कर दिया। उनकी फिद्मात को हमेशा याद रखा जाएगा और उनका नाम तारीख में सुनेरी हरूफ से लिखा जाएगा। हम उनकी शहादत को सलाम पेश करते हैं। न्यू कासल किर्टियन नेटवर्क एन सी एन टीवी की जानब से हम देखने और सुनने वालों को खुशामती और आज के तमाम शरीक के गुशामती को भी हम खुशामती कहते हैं। याद रहे कि 6 में को बलकर इस से पहले से उनकी 25 वर्षी की तकरीबात शुरू हो चुकी थी अच्छी बात ये है कि इस जफा चर्च ने बड़ा एक्टिव रोल अदा किया। बिशफ जान जोजफ ने 17 साल इस अफ़ी खिद्मात के दुरान ज्यादातर आवाम के समाजी और सियसी अजादी के मसाइल के लिए जद जहद की। उन्होंने 295 सी के खात्मे के खलाफ बेबास होते हुए छे में उनी सो ठानुए में इस अजीम बिशफ ने अपनी जान का नजराना पेश कर दिया। जहां 6 में को पूरी दुनिया में बिशफ जान जोजफ शहीद की 25 सालगिरा मनाए गई और हमेशा की तरह NCN TV ने भी उनकी 25 वी बरसे के मौका पर खसूसी प्रोब्रम का आगास किया है। बिशफ जान जोजफ ने पस्मंदा और कुछले हुए लोगों के लिए जान दी। बिशफ जान जोजफ लोगों के दिलों में एक तहरीक और जद्द और जहद की याद दिलाता रहेगा। वो एक इनकलाबी सोच रखने वाले बिशफ थे जहां कई भी इनसानी हकूप की पामाली होती। किसी गवाँ बसी या घर में किसी का इस्तेसाल किया जाता। तो बिशफ जान जोजफ हमेशा उनकी दादरसी के लिए तरगर में अमल रहते। उन्होंने हमेशा ना सिरफ मसीहों बलके पाकिस्तान की तमाम मजभी अकलियतों की सियासी हकूप के लिए जद जद की। शनाफ्ती कार्ड में मजभी खाना का मसला हो या मजभी अकलियतों के बराबर के शेरी होने की जद जद हो उन्होंने आगे पेश पेश लिए दोसो पचानवे सी के खात्मे के लिए का हमेशा उन्होंने सड़कों, मुक्तिसूबों और अदलिया की सता पर इमत्याजी कवा नाजरीन अगर हम आज जाहिजा लेते हैं, उनकी तरवानी के बाद जो पच्ची साल हैं, उसमें आप देख सकते हैं जिन ख़द्शाप का उन्होंने जहार किया था कि दोसो पचानवे सी क्या हमारे गर्दनों पर एक लटकती हुई तलवार है, वो ना सिरफ हमें नक्सान देंगी और आप देख लें, किसी को जेल में कतल किया गया है, किसी को बात करने पर मार मार के उसको कतल कर दिया गया, और इसी तरह बहुत सारे वाकिया था और जो भी वकील चाहे खड़ा हुआ है, मुलतान का वाकिया है, और बहुत सारे वाकिया है, उनको इस जगा पे ज जाज करने पर जान देनी पड़ी जिस तरह गुवर्नर सलमान तैसीर है तो आज हम यही तज़िया करेंगे कि यह 25 साल जो है उनकी करबानी के बाद हर साल हम यह दावा तो करते हैं कि बिशप, शहीद, जान जोजफ सहब हम आपकी करबानी को राएगा नहीं जाने देंगे लेकिन सुाल यहां पैदा होता है कि अगर जदोजहत की होती तो इन 25 सालों में हमारा नक्षा बिल्कुल चेंज हुआ होता तो आज मैं सबसे पहले सदाकत सदाता जिनको मौका मिला है बिशप साथ के साथ वक्त गुजारने का उनकी जदोजहत में शामल होने का तो मैं उन से तजर्बा भी पूचूंगा और उन से ये भी पहले जो एक हमारी रस्म होती है ये पूचूंगा कि वो आज कैसा उनको मैं सहूस हो रहा है कैसा लग रहा है इस तरह आने में या बात करने में कि तबारा वो अपनी यादों को दूसरों से शेयर करें मैं आपका बहुत ही शुक्र गुजार हूँ खास तोर पर आज इस मौके पे जब के हम बिशप जान जोजफ साहब की 25 वी बरसी की तकरीबात पे शामल हो रहे हैं तो आपका और आपके चैनल का खास तोर पर शुक्र गुजार है जिन्होंने हमें ये मौका दिया है कि हम ए जो कंट्रिबूशन है उनको शेयर कर सकें और ऐसे काम भी जो जैसे आपका सवाला थे कि वो अभी तक अधूरे रहे हैं उनके उपर कुछ बातशीत कर सकें तो बहुत-बहुत शुक्रिया और आपका शुक्रिया इस बात के लिए भी है कि आपने जो दूसरे हमारे मिलने का मौकद दिया तो मैं समझता हूं कि आपने ये जो मौजू लिया है ये मैं समझता हूं आपके जो कैसल टीवी का बहुत-बड़ा कंट्रिबूशन है चुक्कि इस तरह की जो मौजू है जो कौमें अपनी रवायात को बूल जाती है वो मिट जाती है या वो बहुत सुस्त पढ़ जाते हैं तो मैं समयता हूं यह कोई इतना अजीम कोमों का यह रविया नहीं होता तो आपका इस लिहाज से भी शुक्रिया तो आपने थोड़ा जिकर किया है कि मुझे वक्त मिला था उनके साथ वक्त गुजारने का तो वाके मैं खुशकिसमत रहा चुके मेरा तुलक बिशप साथ से तो तब भी ही से था जब वो बिशप 81 में बक्यादा मकरर हुए थे चुके डाइसेस मेरी फैसलाबाद है तो लहाजा अगर अगर टोबर टेक्सिंग मेरा पैरिश था या है तो उस हवाले से भी और खुसूसन मुझे याद है कि सब्टमबर 87 में मै मैंने जब काईतास जॉइन किया काईतास पाकस्तान फैसलाबाद तो तब वो हमारे बिशप थे तो तब से लेकर 1906 में 1998 तक उनकी हम से जुदाई तक हम उनके साथ ही काम करते रहे तो बहुत कुछ मुझे उनकी शक्सियात में मिला ना सरो बिशप साब बलके बिशप साब के अलावा उनकी फैमिली के साथ मुझे बहुत करिबी काम करने का मौका मिला उनके साथ मिलने का तो चुके मैं काईतास फैसलाबाद में था तो मुझे बहुत ज़्यदा मौका मिला कि उनके जो रतीजे पार्लिमेंटेरियन साथ का साथ का डवाइजर टू चीब मिनिस्ट जॉन सुर माइकल साथ वो मेरे साथ मुलतान डाइसिस में होते थे मैं फैसलाबार डाइसिस तो अक्सर साल में तीन चार दफा उनके साथ मीटिंग्स में वास्ता पढ़ता था तो बहुत सी कामयाबियां जो भी स्ट्रगल वो शेर करते होते थे इसके लावा इर्फान जोजफ साथ पसीलडार रहे हैं वो बहुत मेरे अच्छे दोस्त है और उस वक्त भी थे तो उस हवाले से सर्वत आमर मेरी कुलीग रही है यासमिन जोजफ मेरी कुलीग रही है और फिर इसके लावा सर्वत वो आपको पता है कि वो पाइस साहब आपके कजन वो बिशफ साहब के पतीजे वो बड़े बड़े कुपिटेड तो वो भी उनके साहब भी बिशफ साहब में रहते हुए बड़ा हमें कर्ठे काम करने का मुका मिला चुकि मैं यूथ डाइसिजन यूथ में होता था जब बड़े मैकसुल यूथ डाइसिजन यूथ थी और बिशफ साहब और ये सारे यूथ के लिए मैं चुकि एनिमेटर का इतास में था तो साथ-साथ मुझे यूथ थी पूरी डाइसिस की तो उसको मॉबलाइज करने के लिए बिशफ साहब और बड़ मैकसुल ने जो काम दिया था तो उस वाले से मुझे वक्तन फक्तन बिशफ साहब को वो रिपोर्ट देनी पड़ती थी और उस वकत मेरा वास्ता ज्यादा वो गहरा होता गया जब बिशफ साहब को बिशफ कांफरेंस की तरफ से यूथ डारेक्टर की जम्यदारी भी दी गए तो तब मुझे याद है कि बहुत दफ़ा जब नैशनल कांफरेंस होती थी तो रजिया जोजफ मरहूमा वो मेरी जम्यदारी लिगाते थे कि जोजफ जब जब जो शायर थे महबूब सदा मरहूम उनसे कोई गीत लखवाना है जो यूथ का कौमी तरह न तो उसनके पास जाना कभी पिंडी कभी लहूर इस तरह से तो वो मैं समयता हूँ के बहुती मुझे मोका मिला मुझे उनकी वज़ा से बहुत एक जृत मिली थी तजर्बा मिला तो यह था मेरा जो तलग मैं चाहूंगा कि उनकी एक जिन्दगी का मकसद रहा है वो चाह रहे थे कि माश्य में जो शिद्धत पसंदी है वो काम हो इस हवाले से थोड़ा सा जी उसमें जो मुझे याद आई है जो मैंने उनकी जिन्दगी के करीब से चीज़े देखी है वो उनका मौटो होता है था कि वो मेरी जानदा किला है जो भी तक मुझे याद है उस हवाले से उनके इस मौटो को लेके तो उनके जो बहुत खास चीज थी वो चाह रहे थे कि हमारे जो अकलियते हैं जो मसीही हैं खास तोर पर इनको एक बराबर शहरी का वो दर्जा वो चाहते होते थे उन्होंने होते थे वो हमेशा बराबरी की बात करते थे अकलियतों के बर्पूर वो बात करते होते थे तो मुझे याद है कि उसके एक वाज़े मसाल यह थी जब शनासी कार्ड में मजभी खाने के अज़ाफे का गोवर्मेंट ने एक बकायदा हुकम जारी किया तो वो बिशप साहब ने तमाम कलरजी को तमाम जो दूसरे लीडर्स हैं पॉलिटिशन हैं ना सिर्फ क्रिश्चन बलके जो दूसरी हमारे अक्सरियत के जो नमांदगान थे खास तोर पर जैसे आसमा जहांगीर थी इस तरह और जो बहुत वहां के उस वक्त के वुकला हजरात और हुमन राइट एक्टिविस्ट उनको मला के तहरीक चलाई और जब हम कहते हैं उनके बहुत से मिशन अदूरे रहे तो मुझे बड़ी खुशी मसूस होती है इस बात को शेर करना भी के देखो जब उन्होंने हमारे कौमी तशक्स को परकरार रखने के लिए जो जहिद की उसमें उन्होंन कि गौवर्मिन्ट को इलान करना पड़ा अगर ये उस वक्त ना इलान करते हैं शायद बिशप साहब और भी बहुत से इलाना कर चुके थे उस वक्त मैं कोईटा में था और अख़बार से मेरा तलक रहाया और मैं कवरेज कर रहा था जब शिनास्टी कार्ड में मजभ के ख आवेज साहब आपका बहुत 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 शुक्रिया आपके नियु कैसल करिस्टन नेटवर्क चैनल का भी शुक्रिया आपने हमें मौका दिया कि हम आज एक जो तारीखी वक्त है जिसमें हम बिशुप जान जोजफ की जिंदगी के उपर उनके कामों के उपर गौर कर स जिकते हैं यानि 25 साल मैं अपने बारे में यह बताना चाहूंगा कि एपरिल 25 को मेरी शादी हुई थी 1998 को और मेरी शादी के 25 साल और बिशुप जान की शहादत के 25 साल यह साथ-साथ मुकमल हुए मिले जोले जस बात हैं हमें उनके जाने का दुख भी है बहुत ज्यादा उनके ना होने का और हमें एक स्ट्रगल भी नजर आती है किस तरह हम उनके कामों को आगे बढ़ा सकते हैं चूंकि मेरा तल्ग भी तैसलबार डाइसी से है और इत्वाग अच्छा यह भी है कि सर्वत और सिदाकत भाई और हम तीनों ने कठे काम किया कारितास में और कारित होते हैं तो इस तरह से हमारा एक वो वाला जो प्यार महबत और कारितास फैमिली का रिष्टा है वो भी अभी तक हमारे साथ मौजूद है बिशप जान जोजफ क्योंकि हमारी डाइसस के बिशप थी और जब वो बिशप बने तो मैं उस वक्त खुशपूर में तालीम असल तो खुशपूर चूंके बिशप साब की अब्तदाई गाओं है वहां उनकी पदैश भी हुई वहां से तालीम असल की तो हमने स्कूल की तरफ से खुशपूर में उनका बहुत बड़ा इस्तिक्बाल किया और वो बड़ा तारीखी इस्तिक्बाल था दूरा गाओं से जाय पूरे गाओं ने उनको बड़ा सूर्ती से वाम वेल्कम किया अब हम आगे आते हैं उनकी जो स्ट्रगल थी और मैं थोड़ा वाक्या बियान करना चाहूंगा चूंकि मेरा तलक साहिवाल शहर से है और जब शहादत हुई और उन्होंने अपनी जान दी तो उससे पहले चर में बहुत सारी जो अहम बाते थी वो की जिन में उनकी उनको ने कहा कि अब स्ट्रगल हो जारी रखने का वक्त अभी जारी हम चाहँ करंगा रहे हैं हलांके एक बात बड़ी मश्यूर है जो मुझे कहीं से पता चली किसी बाहर से किसी ने बिश्र जान से पूछा कि अयूब मसी जिसके लिए आप ये सारी कोशिश कर रहे हैं उसका तल्लक किस चर्फ से है तो बिश्र साब ने बड़ा खुबसूरत जवाब दिया कि मुझे ये इनिमेटर काम का रहा था तो मेरी जुम्हेंदारी लगाई गई थी और जो हमारे फादर थे फादर पैटरिक उस वक्त हम मिलकर इस केस के लिए जहां वो कोशिश करें हमने जो है फिर उनके जो खानदान था और उनके जो बाकी जो मसीही खानदान थे उस अलाके में उन हैं छे माई 1998 की तरफ जब पाक मास खतम हुई तो बहुत से लोग उन से मिले उनकी शिक्सियत जैसे सिदाकत बाई ने बयान के बड़ी और कशिश शिक्सियत के मालक थे उनकी गुफ्तगू का जो अंदाज था उनके जो पावरफूल अलफाज होते थे वो दूसरों का अच्छी तरह से याद है उन्होंने कहा था कि आप कुरबानी देने का वक्त आगया त्यार रहे हैं अच्छा उस वक्त हमें इस बात की समझ नहीं आई हमने का जी बिशुप साहब हमारी सारा ग्रूप हमारी यूद आपके साथ है आप जो कहेंगे और जैसे कहेंगे हम वै सेशन कोड की तरफ किया ड्राइवर से कार की गाड़ी उतर ले जाए जब वहां पहुंचे तो उन्होंने वो जगह देखी किसी ने जब अयूमसी का हेरिंग थी उस दिन तो गोली चली वहां पर उन्होंने कहा मुझे वो निशान दिखाए जहां पर वो गोली लगी जब उस तरफ को गए तो फिर उन्होंने उदर बहुत गंजीदा हुए और फिर सब को उन्होंने कहा फादर भी साथ थे उनके ड्राइवर भी थे तो उनने कहा आप गाड़ी में बैठे बाकी लोग जब गाड़ी में बैठे तो फिर पीछे से उन्होंने जो है वो शूट किया तो कहने के मकस्द है कि उनकी शहादत जहां या उनका जान देना ये को मामूली वाक्या नहीं है ये इक शमा साब ये वाक्या उस वक्त हुआ जब मनजूर मसी ये जरा उसको टाच की जिए गा ताकर वजा नी लोगों को ऐयोग मसी आरव वाला का जो मसी ही था उस पे blasphemy का case लगा था और station court के अंदर जो साहिवाल में session court थी उस court के अंदर उसकी hearing थी और उसको सजा सुना दी गई थी सजा मौत सुना दी गई थी जिसके लिए काफी appeal भी की गी थी बाद में और आसमा जहांगीर जो थी उन्होंने मैंने सुना है कि उस case को लेने से भी पीछे हट गई कि उनको बहुत खत्रात लाहक है तो हैज़ा बिशप जान चाहते थे कि कोई वकील put up करे कोई आगे बढ़े को साथ मिले और थोड़ा वहां पे लग रहा था कि जैसे उनकी जो कोश्चे हैं उनका नतीजा नहीं आ रहा तो इस वज़ए से उन्होंने फिर उस कोड के सामने जाकर जहां पर उसको सजाय मौत दी गई थी उस कोड के सामने जाकर अपनी जान ले और ये इस बात का इजहार था कि मेरी जान मेरा खून जो है वो एक दिन रंग लाएगा और ये नाहमवारी ये जो मजभ के नाम पे जबर शद्द जलम किय जाता है वो खतम होगा और इस वाकिये से हमें ये भी मालूम होता है कि बिशप जान सिर्फ कैथलिक मसीहों के बिशप नहीं थे वो बैनल कलीसियाई और बैनल मजभब हमांगी के उपर जो खताब मिला था अवामी और इनकलाबी बिशप मुझे जब यूथ में होते थे तो वो स्टेज संबालने का अमसी बनने का बड़ा शौक होता था मुझे एकसर मौका मिल जाता था तो हम जब लोगों के जो शौक को गरमाते थे तो मैं माइक में अलान करता था हमारे नह अफास जो होते थे हमें इतना वो गरम जोशी देते थे कि हमें लगता था कि बस आएंगे और हम उनको अपने हाथों पर उठाएंगे तो इसी तरह स्यासी तोर पर समाजी तोर पर मजभी तोर पर इतने लोगों को मतहरे किया हुआ था यूद को बहुत मतहरे किया हुआ थ तो, तालीम को पर देता था।ो मुझे याद है, ज़ने डारी भी मुझे पता था। तो उन्होंने कहा था कि अगर आपको को मसला आता है, आपको क्वणा पैसों 3D तो मुझे बिताएं। सब सब नौजवान जो है वो पड़े सम्दरी थी फैसलाबाद में सम्दरी में लड़कों को बेज देतें कहते थे आप फादर बने बहुत अच्छी बात है अगर नहीं भी बन सके काम सकाम आप ग्रैजुएट हो जाएंगे पढ़ सकेंगे तो ये एक मौका फराम करते थे अ पे वो कहां पे जाब्स हैं क्या क्या पर्चुनिटी है इस तरह एक यूथ हॉल जी हाँ जी अच्छा आगे चलेंगे सम्द साब आपके पिर बात करते हैं तो सरवत आमिर सहबा से बात करते हैं जो उनकी बिशप साब की बतीजी भी है को फैमली मेंबर भी है तो उनको जो है ऐसी गाइड लाइन या ऐसी पैटरन या ऐसी चीज़ जो आप भी वो लेके आगे बढ़ी हुई है यादे तो आपकी बहुत होती है क्योंकि आपकी जाहर है आपने कितनी आपकी उमर होगी जब आपने देखा याप गालबन चोटी होंगी और उनकी एक्टिविटी जा हुए थे उनका भी फर्द पूरा करते थे और ऐसी चीज़ जो आप लेकर आगे चल रही हैं जी सबसे पहले तो मैं आपके प्रेफॉर्म से तमाम देनों और भाइनों को बिशप जॉन जोजफ शहीद की पच्छिसमें यामिक रहादर पर बहुत मुबारिक बास पेश करत हम बिशप जोजफ शहीद को कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से जिन्दा रखे हुए हैं तो मैं बहुत कुछ नसीब समझती हूं अपने आपको कि आज आपके प्रोग्राम में शामिल हूँ और इसमें हाद से कुछ नसीब समझती हूँ कि विशफ जॉन जोजफ का ब्लाइट नाइन हूँ जहां तर आप ये बात की है कि हम किस तरह उनके पॉस को आगे लेकर चल रहे हैं तो परसनली मैं सबसे पहले ये श शहादत की बात है तो 25 सार पहले मैं वाक्यतन एक बहुत ही कहने नौजवान मरती और सदाकत और शमस हमारे टीम मेंबर थे हम बहुत पुर्जोज थे और बिशफ जॉन जोजफ शहीर ने जो हमारी फॉर्मेशन की है हम खुशकिस्मत हैं कि उन्होंने हमारी फॉर्मेशन क तो उसक्त मेरी बहुत चोटी उमर थी मैंने अपनी जिन्दगी में जो पहना अम्री कदम उठाया है वो पीटर शहाद साइब जब थाहीर के डारेक्टर थे फैसलवाद में मैंने जोईन किया तो I was just 23 years old at time वो एक आप कहने के जजबा, वलवना और जनून होता है और हाई हर दिल अजीज अवामी बिशुप थे और इंत्यासी कवानीन के खात्मे के लिए वो भड़ चड़ कर काम कर रहे थे तो मैंने अपनी जब प्रैक्टिकल लाइफ का आगास किया तो मैंने यह देखा कि वो किस तरह पिसे हुए पस्मांदा और बेबस लोगों की आवा रहाज में उसके बाद मेरा कॉलेज और पर्दर जो हाईर एजुकेशन मैं तब कलीतिया ही तोर पे जितने भी बिशुप फादर से मैं जब चाचाजी से पहले देखी थी उस वक्ते डिस्टन्स था लेकिन बिशुप जोसफ शहीद ने तमान दर्वाजे आम लोगों के ल चरवाहा बनने के लिए अच्छा पास्पान बनने के लिए उन्होंने इंत्याजी कवानी के खाथे के लिए अपनी अवाज बुलंद की कारितास के प्लेटफॉर्म से बिशुप कॉन्फरेंस के वो इंतगाई जो हसास इदारे थे इदारा अमनों इंसाफ जैस्टिस कॉमिशन्स में वो भरपूर आवास उठाते थे और मैं यह मैंने एक्सपरियंस किया है कि बिशप हाउस में इंतहाई जोग तर जोग आते थे सिरफ इसलिए क्योंकि उनको यह पता था कि जो लोग बेबस हैं उनको किस तरह से रिलीफ मिल सकते हैं और बिशप जॉन की मदद करेंगे और किस तरह से कौन-खॉन साय दारज है वो पिशे हुए लोगों के लिए इनत्याजी कवानेन के खाथमे के लिए किस तरह से लोगों को हैं एलपॉट करेंगे हैं उसमीद हमारे सरों पे जो इमत्याजी कवानीन की तलवार लटकी हुई थी उसको बहुत हसास मामले को बिशप जॉन जोजब शहीद ने, अवामी बिशप थे, इसके उन्होंने इसको पूरे दुन्या में सेमिनार्स करवाए और उन्होंने अपीलें की, भूख हड़तालें की, और उन्होंने कोशिश की कि इमत्याजी कवानीन के खात्मे के लिए कोशिश करें, यह कोई नहीं मरेगा, उसे पहले मैं अपनी जान देंगा, और उन्होंने अपनी इस वाग को निभाया, लेकिन सवाल यहां पे यह पैदा होता है, कि आया उनकी लाजवाल पुर्बानी को, पुर्बानी माना जाता है, या कुछ लोग अपनी समझ के मताबिक, उसको कहते हैं क तो यहां पे मेरी हमबल रिक्वेस्ट होगी, तुमाम लोगों से कि उनकी मुहबद की लाजवाल पुर्बानी को, हम रायगा ना जाने ले, और यह एक संगे मील था, इक होजा, माइल स्टोन, उन्होंने जब अपनी साहिवाल सेशन ओड के सामने, अपनी जान का नजराना पेश किया, तो उन्होंने कहा, अभी शमस साब बता रहे थे, कि अयूब मसी, मैं तुम्हें इस कानून की भी नहीं चलने दूँगा, उस वक्त माजरत के साथ, हमारी बहुत बड़ी human rights activist, आस्मा जहांदीर, जो उस वक्त भी बहुत जादा मशूरो मारूप थी, उन्होंन जोजफ मायूस भी थे, उस वक्त मों अपने आपको एक जक्ड़ा हुआ समझ रहे थे, कवानीन में, और वो लोगों को बेवसी में देख रहे थे, जिस तरह मैं इस एंगल में देख रही हूं कि जिस तरह खुदावन यसू मसी ने देखा कि किस तरह यह जो पौम थी, बन मेरे पास आओ, ऐ बोज से थके मानने लोगों मेरे पास, आओ, मैं तुम्हें अराम दोगा, तो मैं यह समझती हूं कि विशफ जोजफ शहीर ने भी कोशिश की, कि जो लोग बेबस थे, कवानीन की भीन चड़ रहे थे, किसी की परसनल लड़ाई होती थी, जगरा होता था तो 250 में सी उसके उपर लगा दी जाती थी, बहुत सारे कतल हुए अदालतों में लेकिन विशफ जोजफ शहीर ने कोशिश की, उस कोशिश में सैसिल शौदरी थे, पादर मैंडल मानी थे, कारितास के बहुत नामनाद, छिक्सियात शामिल थी, बहुत सारे लोग उनके हमक लेकिन क्या वहां कि उस वक्त के पार्लिमेंटेरियन्स, उस वक्त की हकूमत, उस वक्त के असर और सूख रखने वाले लोग नहीं चाहते थे कि इस कानून में तर्मीन की जाएं। उनका खून साहिवार में सैशन कोट में आज भी उनका खून बोलता है कि इमत्याजी कवानीन में 295C और 295B की तलवारे जो हमारे सरों पे आज भी लटकती हैं, आज भी लटकती हैं, हम उन कवानीन में जो तरामीन कराने की कोशिश करते हैं। मैं पूरी जिम्यदारी से, बहुत इज़त से ये लफ्स इस्तमाल करूंगी, कि बहुत सारे लोग उनके बाद भी इस इम्तियाजी कवानीन के खात्मे के लिए मन्जर आम पे आए, काम कर रहे हैं, और जिस तरह हमारा टॉपिक था, कि किस तरह से हम देखते हैं, कि 25 साल होने को आए हैं? सर्वस अबाद माज़स के साथ, आपको क्वेस्टन ये आएगा, ये आएगा कि 25 साल के जो अर्सा है, उसमें क्या आएगा, तो चुक्छे वक्त का भी ख्याल रखना रहता है, यहां उसके पासबान भी थे, उसके बावजूद उन्होंने इंटर्फे, थार्मनी, उनके अपरोच भी काफी अपरोच थी, बड़े वजीर आला, गुवर्नर तक भी था, उसके यह भी कहा जा रहा था, कि यह 255 सी, चुक्छे चेंज हुई जाके ज्याल रखना के जौर में सी चेंज हुई, 295 तो कानून था, सी होके, उसके काबल जमान सीधा उसको सजा, सजा है, मौत, अब उन्होंने जदोजहिद भी की, उन्होंने अपनी जान भी दी, रखा, बर्ची काइम रखी, या उनके कहा कि हम ये करेंगे, अब क्या देख रहे हैं कि इस 25 दोरों के अर्सा में हम आइनी तोर पर कोई अजाद हुए, हमें राइट्स मिले मनार्टिस को, या इससे भी हालत हमारी बत्तर हो गई, क्योंकि जिस बात का उन्होंने खद्चा किया था, कि 295 सी हमें क्या नुक्सान देने वाली है, वो आज ये ना सिर्फ क्रिस्टिन सब के लिए ही बहुत खतनाक होती जा रही है, बड़े सारे मुस्लिम ने भी इसकी जान दी है, तो सदाका साब आप नजर भी रखते हो, आपने जर्नलिजम भी की हुई है, तो आप क्या कहेंगे कि कोई आइन में हमें कुछ हकुक मिले हैं जद्वजहिद का, कि यहां उससे भी बत्तर हालत होगी है, आपके जो बात की है, जिसको मैं दो तरिकों से लूँगा, एक तो यह है कि बिशप साब की जो जद्वजहिद थी, और जैसे सर्वत अजी ने बताया है कि वो एक ऐसी सूर्टे हाल में चले गए थे, ऐसी सिच्चुशन में चले गए थे, वो सोच रहे थे, अगर हमें बड़े-बड़े हुमराटेक्स ट्विस्ट भी, वो अपनी जिन्दगियों का खत्रा महसूस कर रहे हैं, पार्लिमंट में भी वो कनून साजी जो वो हम तो कर रहे हैं, वो नहीं हो रही, और हमारे जो लीडर्स भी थे, वो भी बेबस नजर आ रहे हैं, तो उनकी सोच थी उनकी, कि हो सकता है कि जो मेरा खून है, उसके बाद ये इनकलाब आएगा, तो ये मैं समयता हूँ कि हम मुकमल इसको ये नहीं कह सकते, कि लोगों ने ये सोच छोड़ दी है, चोड़ी होती तो आज चर्च भी उनकी 25 जो तकरीबात है, उनको बड़े पेमाने पे और्गनाइस कर रहा है, और होती जा रही है, ये सिर्व 6 मई को नहीं, बगर काफी दिन पहले शुरू हो गई थी, और जा रही है मुझे, सदाका साब, सदाका साब, सुरी आपकी बात को आगे लेके जाता हूँ, आप ठीक कह रहे हो चर्च, लेकिन चर्च एक ऐसी पावर है, अगर वो चाता, अगर वो चाता, तो बहुत कुछ कर सकता था, इसलिए मैं कह रहा हूँ को आएन में कोई हमें, ऐसी कोई हकूँक, ऐसे मिले हैं, या उसे भी बातार होगी, यही कह रहा हूँ क्योंकि बिशप साब की एक जदो जाती, और चर्च हमेशा से आगे जाके मैं पूछूँगा, बरहाल चर्च एक बड़ी पावर है, अगर वो स्टेंड लेते हैं, तो कुछ शायद चेंज आई, यह साथ जरूर बताएगा, यह, जी मैं अपने महदूद हसीयत के मताबक, क्योंकि मैं एक अकेला बैटके, एक पूरे चर्च का जो सेट अप है, उसको मैं अनलाइज करूँ, यह मेरे बास की बात नहीं है, लेकिन यह जो तुवक्वात होती है, एजा परसन, मैं सोचता हूँ कि, जिस तरह बिशप साब ने इस चीज़ को आगे लिया था, अब सबसे जो बड़ी रिकावट है, जब मैं कहा रहा था, हम दो सता पे इसे देखेंगे, एक सता तो यह है, है कि हम तो को कर रहे हैं कि चर्च कैसे और इससे बूस्ट कर सकता इस मूव्मिन्ट को, और यह देखें, चर्च का जो रोल है, वो है रोहानी, और साथ साथ दन्याभी भी तरक्वी वो करते हैं, लेकर इस काम के लिए जो मखसूस लोग हैं, वो है हमारे स्यासी लीडर, हम चर्च से बहुत ज़्याद तोकवात अगर हम रखते हैं, तो डेफिनेट हम फिर मयूस होते हैं, जो कि मैं समयता हूँ, हमारी तोकवात ज्यादा ना रखें, चुकि जो हमने पार्लीमेंट में, जो कनून साजी होती है पार्लीमेंट में, चाए वो सुभाई असेंबली है, चाए वो कौमी असेंबली है, चाए वो सेनट है, वहाँ पे अब रकावट क्या बनी, इस कनून को जो हम स्पीड देख रहे थे, या जिस तरह करबानी थी बिशप साहब की, वो यह हुई कि वहाँ पे सेपरेट अलेक्टूरेיٹ मुझूद है, अब सेपरेट अलेक्टूरेट का मतलब क्या होगा, कि हर पार्टी ने अपनी मर्जी से जो उन्हें पसंद है, उन्होंने उन लोगों को नामज़द करना है पार्लिमन में, अब उनकी क्या बचारे हैं कोई हसियत है कि वो अपनी पार्टी से नहराफ करें जो कि उनके मरहूने मिन्नत है और जब चाहे वो उस पार्टी का जो चेर मैन है वो उसे इस्तिफाल खवाले भी आपने ये मेरी पार्टी की पॉलिसी के खिलाफ बात की है लहाजा रजाइन कर दे मैं किसी और को नामजद कर देता हूँ जब तक सर हम मेंस्ट्रीम में नहीं आएंगे और जब हम मेंस्ट्रीम में आएंगे मेंस्ट्रीम का मतलब क्या है मुझे बड़ी अच्छी बात लगती है मैं किसी पार्टी की इस वक्त हमायत नहीं कर रहा लेकर बात यह है कि पीपल्स पार्टी ने फैसलाबाद में पीपी 114 में नाईम यकूब को टिकर दिया है अब जब वो डायक्ट अलेक्शन के लिए जाएगा तो वो जो स्लोगन्स देगा वो नारे देगा वो जो उसने रंग ठलाए है क्या उसका फाइदा हुआ अभी देखे मैं जब पहली दो बात है ऐसे इम्तियाजी कवानिन जिसे हम इम्तियाजी कवानिन कहते हैं शैदक्सरियत या कुछ चंद लोगों से इम्तियाजी नहीं समझते वो समझते ही हमारा हाक है तो लहाज़ा हम इस बात को बड़े मुहतार तरीके से इस तरह से पेश कर रहे हैं कि अगर तो इस कानून ने बहुत खिर्मत की है मुलकी तो इसे जारी रखें अगर इससे हम मजीद तकसीम से तकसीम दर होते जा रहे हैं तो बिशप साब का वो जो खद्शा था उस वक्त वो अब नजर आ रहा है लुकसान क्या हुआ अदम बरदाश्टा गई है अगर आप किसी को नहीं पसंद करते तो यह सबसे बड़ा फानमूला है कि जिनाब आप इसका तरिका कार इस्तमाल करो और जिसको मर्जी फंसाद हो चुका है इसके बिग परनेश्मेंट है तो लहाज़ा अभी हम हमने क्या नहीं गया तो यह धिकाते करना है जो बिशुफ साब उस व्हुफ साब ने इसका काफु को साथ मिलते थे और मुझे खुशी की बात है के अभी यह काम nhất जारी यह सारी धाए जैसे मुझे अच्छी थादर यहाद है ने फादर जीम चर्णन साब के काफले में भी जब मैं गया था तो उस वक्त बीरों ने जैसे जिस शहर में भी जाते थे उस शहर से उस मख़ब के मुख्तलब लोगों को, लॉयर्स को, मजभी रहनमाओं को, मख़ब में भी सुन्नी को भी, शिया को भी, बाकी लीडर्स को भी, इसी तरह बाकी जो एडवोकेट्स, बाकी तन्जीमेते साथ, अब जूरत इस बात किये सर, कि ना सिर्फ चर्च, देखो, हम जब हम सिर्फ तोकों रखते हैं कि सिर्फ चर्च ऐसा इस कानून को लेके आगे जाए, तो मैं समयता हूँ, यह मारी उनके साथ भी ज्यादती हो वो बहुत बड़ा इनकलाब ले आएगा सियासी तोर पे, तो मैं समयता हूँ कि यह मेरी बात थोड़ी सी लंबी हो गई है, लेकिन फिर भी, फिर भी चर्च जो है, चर्च अपने, जी, आप जरूर इतफाकी करेंगे, मैं जो क्वेस्टन करने वाला हूँ, चमाउन साथ स तो अगर आपकी बाकी बात रहेगी तो हम एक चोटा सा रोंड ले लेंगे, अगर आपकी बात रहेगी होगी, चमाउन साथ, ये पावर की बात है, चर्च की पावर की बात, हम तो क्यों करते हैं, आप भी जानते हैं, इस वक्त आप अमेरिका में बैठे हैं, और सदाके सा वक्त सारे बिशफ पहुंच के जिन्होंने असर दिखाया और ग्रेय लिस्ट से पाकिस्तान निकल गया। यह बहुत सारे लोग नहीं जानते शायद इस बात को कि बिशफ कानफरंस या बिशफ सहबान की क्या पावर है। यहां जब हम देखते हैं जब हम देखते हैं कि प्रेस कानफरंस करनी होती है यह हमाई का बताना होता तो बिशफ तो बहुत आगया आगय होते हैं लेकित इस मामले में राइट के यह जो मूवमन्ट बिशफ सहाब ने चला दी थी शायद मैं अभी कैभी कैभी सकता हूं जब मैं उनकी रिप्लेस का इंटर्विव ले रह जबता है यह फकर है कि मैंने उनका पहला इंटर्विव लिया हुआ है और मुझे यह भी पता है कि मैं जब यूद का था डिस्टिक यूद का तो बिशफ सहाब से मिलने का इतफाक हुआ उस वकत शेख़पूरा यह किसी ऐसी जगह पे जमीन पे कबजे की बात थी तो मैं पावर की बात करा हूँ आप इतफाक करते हो आप क्या इस पर कहना चाहेंगे जी बहुत शुक्रिया चुक्रिक काफी वसी है और हमें बहुत सारी चीज़ों को कवर करना है हो सकता है कुछ बातें रह जाएं कहते कहते लेकिन देखें चर्च जो है बन्यादी तोर पे कतलिक चर्च का तुख्जर है और जो बिशब की आवाद होती है वो काफी फावरफूल आवाद होती है लेकिन जब हम बिशब जान जोजफ की साइड पर जाते हैं तो हमने ये देखा है पिछले पच्छी साल में कि बिशब जान जोजफ की जो अपनी जाती कमिट्मेंट और अपनी जाती स्टेंडिंग होती थी, वो बड़ी स्ट्रॉंग होती थी, जैसे आपने पहले बेयान किया, मुझे याद है कि बहुत साड़े भूकरताली कैम्प को लीड करते थे, वो जहां भी कोई नाइनसाथी की बात होती थी, खुद जाके पहले खड़े जाते, मैं सा आ रहा है कि मैंने कहीं पढ़ा था कि जो बैनल मजाहब और बैनल कलीसियाई मुकालमा का जो कमिशन शुरू किया गया था, वो भी उन्होंने किया था, और फादर जेमस चैनल ने भी जिकर किया, वो उसके सेकर्टरी थे, तो ये उसी बात का एक आउट कम था, कि वो ये च रिशब जान ने ही इस कानून को मतारफ भी करवाया दूसरे लोगों में, इस मुलक के अंदर भी और दूसे मुलकों के अंदर भी, जब वो जर्मनी में उनके राप्ते होते थे, जब इटली में राप्ते होते थे, उनके बहुत सारे इंटर्व्यू मैगजीन में च्छप तो इसी बात का जिक्र करते थे, कि ये कानून जो है, ये खास तोर पे मजबी एकलियते नहां, उनके सर के उपर लटकती हुए तलवार है, हुआ ये, कि जो उनकी जाती कोशिश थी, उनकी जो स्ट्रगल थी, उनके जाने के फौरी बाद, जो है, वो कुछ अरसा तो सर गर रही, लेकिन फिर उसको जो है, इस तरह से वो बूस्ट अप नहीं मिला, या लो मरे इसको उस तरह से आगे नहीं लेकर गए, शायद उनकी जो अपनी सोच थी, या उनका जो रोल रिस्पॉंसिबिलिटी बनती थी, अपने जो कहलें के लर्जी के साब से, या जो चर्ट्स हैं इसके उपर, इदारे सरकर्म रहे, लेकिन वो इदारे भी जो हैं उस तरीके के साथ, जो अब तक इस कानून में कमी आने के बिदाए शिद्धा तोर बढ़ी है, सदाके साब में जिकर किया, अब ना सिरम मसीही, हिंदू, सिक्थ, या दूसरे जो मजभी एक लेते हैं, वो इसके कारों ते हैं, बलके मुस्लमान खुद हो रहे हैं, अभी दो तीन दिन पहले का वाक्या है, जो मौलपीस आपको की है, जवान मौलपीस है, जी, लोगों ने अपने हाथ में ये ठ्यार ले लिया है, कि हम खुद, वहाँ पे हर बंदा जो है, वो जाज़ बना जो वकील का काम है, वकील को करने जाए, एक शख्स को अपना कुछ कहने का मौका तो दिया जए, वहाँ तो हर बंदा जिन आप जान लेने का काह है, उन्होंने खुदाई कानून अपने हाथ में ले लिया है, जिस खुदा ने जान दिया है, शमान साहब ये तो ये ठीक है आप जो भी कह रहे हो, लेकिन मेरा सुआल ये था कि जो बिशब का बिशब कान्फरंस या बिशब साहबान का जो रोल है, या रोल उन्होंने अदा किया, एक मौडल रोल अदा किया कि वो ले रहते हैं उस वक्त जो सियासी समाजी एक्टिविटीज में आईनी हाक दलाने क के लिए, इनसानी हकूक के लिए वो सरकर्दां थे, आज क्यों नहीं आ रहे हैं जैसे मैं आग्जेम्पल भी दी आपको, कि जब हमारे वतन का आता है तो वतन को भी तो रिगार्ड देना चाहिए, कि या जब हमारे बिशब या हमारी मजभी अकलियत है, हमारे खड़े होत एक दाटी कमिट्मेंट होती है, एक बंदा अब किसी काम को आगे लेकर चलने का सोचता है, बिशब जान में ये सोच थी, उनमें ये चीज थी, कि वो ना सिरफ इस ब्लास्रेमी के केसिस को, बलके दीगर नाइनसाफियों को भी लेकर चलते थे, वो दूसरी हवान, वो सिर हैं कि फ्यूचर में अगर हम अपने मजभी लीडरान जो हैं, हम ये जानते हैं कि बिशप्स कान्फरंस जो है, उनकी बड़ी पावर है, उनका कहा हुआ जो हर जगा पे जो है, वो माना जाता है, तो ये आगे हमारे लिए एक मौका है, प्लेट फरम है, कि अगर हम बाहर से जो ले परसन हैं, हम उनके साथ कुराब्ता करके और उनसे कहें कि ये जो अदारे वहां पे जिस तरह कारी तास का अदारा है, कारी तास का भी पिसे हुए लोगों के लिए काम करना है, बतलब चर्च सिर्फ आज या पहले या शुरू से दुआ नहीं रहा, या लोगों कहत का मतलब था कि अगर चर्च इन्वाल्व हो, जैसे हमारे बड़े सारे मसायल, सबसे ज्यादा इस वक्त बहुत अजाब है हमारे लिए, और बहुत सारे हम राइट लेस हैं, हम राइट लेस हैं, अगर हमारे चर्च या बिशफ इन्वाल्व हों, ये इसलिए नादरें अबूब जो चहीद बिशब जान जोजफ का एक रहा है, पैटरन रहा है, या उनका एक नारा रहा है, हम उसी नारे को आगे लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं, या आज यो में तजदीद भी कहलें, कि ये यो में तजदीद भी है, कि हम उनकी जो एफर्ट से या कोश्चे उ परसनल एक मजभी राइट्स हैं, उन में हम देखते हैं तो हमारे चर्चिस का कोई रोल नज़र नहीं आ रहा है। मैं आपसे यह अर्ज़ करना चाहूंगी कि मैं बोल्टी और पूरी जम्यदारी से कहना चाहूंगी और मैं पाकिस्तान में रहते हुए, मैं यह कहना चाहूंगी कि चर्चिस का जो रोल है और कॉंस्टिटुशन में जो प्रिविलेजिस हैं एक माइनॉरिटी के लिए वो हरी है उनके ऊपर हीम्पीलेनe कर देशन और कुछ पर हीम्मेंटेशन नहीं हो rooms किwać ५ारुम से जो जो अठीओ सिगांगी कर दोरी दिविलेसेंसे और इमिंटिशन और यह काम करते हुएँ वह हैं इम्पीलेनेंटेशन अनमाइन।ड़ी राइट्स वह लिए और सुपी कुर्ट से जो डाइरेक्शन्स आती हैं उनके उपर हम इंप्रिमेंट कर बादे हैं अब बात हो रही है चर्चिस की तो मैं यह कहना चाहूंगी बड़ी माज़रत के साथ कि जो चर्चिस का रोल है बिशप्स का जितनी बड़ी इनके पास पावर है वो यह रोल हर्गिस प्ले नहीं करने बिशप जौन जोजफ शहीद ने वो अपने जो उनका मकसद था वो सिरफ पॉलिटिक्स के लिए नहीं थे यह वह उसल लीडर हमें फरक समझना होगा कि पॉलिटिक्स सियासत में और लीडर्शिप में डिफरेंस है अब सियासत दानों का काम नहीं है कि मुसलिम, हिंदू उनको पकड़ के कवानीन की भींट चड़ा रहे हैं फोर्स कन्वर्शन का भी इशू चल रहे हैं हम उस पे काम का रहे हैं माइनर मेरिज़िस हैं काम उमरी की शादियां सिंद में तो आपको पता है बहुत ज़्यादा हो रहे हैं सेंसे में हम लोग सबसे काम में हिंदू की तादाद हम से ज़्यादा शो हो रही है हमारे मेरे काम हैं क्वानीन तो माजोद है हैं बहुत सारी जगों पे ये कहा बहुत सारी जगया है सेमिनार कर रहे हैं कि बहुत सारे पादरी स्क्रमाद के साथ, बहुत सारे कजए चर्चे से बिलॉंग करते हैं, जो और्थराइस नहीं है निकाह करने के लिए, तो वो सेंसेस जब होती है उन में इंद्राज ही होता, बहुत सारे लोगों के आई डी कार्ड नहीं होते हैं, माज़रत के साथ हमारे जो उनको यह तो पतब हैं, हर महीने, हर कैथोलिक फैमिली के पास जाके हमने चंदा जरूर लेना है लेकिन उनने यह पता निकितने लोगों के आईडी कार्ट्स बने हुए हैं और कितनों के आईडी कार्ट्स नहीं हैं यह मेरी एक तजवीज है आप इसे डिस अग्रीड भी हो सकते हैं तो मैं यह समझती हूँ कि जो चर्च का रोल था वो सिरफ पुलिटिकल लीडर्स का नहीं है कि पुलिटिकल लीडर्स आपको जिस तरह सदाकत ने बड़े अच्छे से क्लियर किया है कि वो जो सिलेक्टिड लोग हैं वो अपनी पार्टी को डिनाय करके किस तरह बिल प्रिजेंट कर सकते हैं वहाँ पे चार लोग जो माइनॉरिटी के बैठे हैं वो 260 या 380 या कितने लोगों के सामने बिल प्रिजेंट करेंगे प्रॉब्लम ये है कि चर्चिस के पास एक पावर है और मैं आपके प्लेट्फॉर्म से ये बात कहना चाहूंगी कि जब हमारे बहुत सारे मजभी लीडर्स खास और पे कैतुरिक बिशर्ब्स चर्च अफ पाकिस्तान प्रेस्पिटेरियन माइनॉरिटी राइट्स की कॉन्फरेंसिस में आते हैं तो वो क्यों इन इम्तियाजी कवानीन को हाईलाइट नहीं करते हैं वो ये क्यों बात नहीं कहते कि ये जो कवानीन हैं ये हमारे सब माइनॉरिटी नोट अउनके सर पे लड़कती हुई तलवार हैं उनको ये तो पता है कि हर महीने हमने अपने जितने भी इतने बगतिसमें देने और इन इस इस दियर ड्यूटी बहुत अच्छा आप है उनको ये भी पता है कि इतने हमने निकाह करने हैं उनको ये भी पता है इस तकाम देने क्या बिशफ कॉन्फरेंस या दूसरे पिरके हैं उनके बिशफ उनको ये ख्याल नहीं आता कि हम इस कौस के लिए भी काम करें यह मैं समझती हूं कि जो भी लीडर्स हैं, लीडर्स इस प्रॉड्रम यह हमारे सर पे पहले 295C, ABC की तलवारें लटक रही थी, पोस्ट कनवर्शन हमारे सर पे सवार होगी है, हमारी बच्चियों को बहकाया जाता है, उनको छोटी उमर में, उनसे फिर मुस्लिम कर लिया जाता है, उसके बाद उनसे शादी कर ली जाती किया, किसी को कभी किसी ने बहन भी बनाया है, तो मेरे कहने का ये मकसद है कि the role which should be played by the churches वहाँ थे हमें MyUC मिली है तो मेरी ये बड़ी मौदबाना गुजारिश होगी कि churches कम अंद कम ये पिछरे दिनों Bishop A.R. Cornelius की conference organized करवाई जिस इदारे में मैं काम करती हूँ हम लोगों में हमने कुछ लोगों को मौका दिया कि वो Chief Justice of Pakistan Mr. Umarata Bandiyal साब बैठे वे थे Former Pakistan के Chief Justice सद्दु सेंजलानी बैठे वे थे जिन लोगों को तक्रीर का मौका दिया गया किसी ने ये point highlight ही नहीं किया इम्तियाजी कवानीन के कात्मे की छोड़के किसी ने तर्मीम की बात नहीं की तो बात यह है कि मैं पूरी पूरी जिम्हेदारी के साथ कहती हूँ कि जो रोल जो पावर्स जो अथॉरिटीज जो टीम इतने जितने इदारे कारितास का इदारा इदारा अमनों इंसाफ ती सेंटर और Church of Pakistan के Presbyterian Church इतने बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म्स है Interfaith Harmony के बहुत सारे सेमिनार्स हो रहे Minority Rights के सेमिनार्स हो रहे क्या कभी कोई ऐसी बिल प्रिजेंट हुए जिस बिल में यह कहाँ जाए कि Minorities के लिए जो यह बिल है इसमें रुष्ट कर्मीन की जाए तो मैं यह समझती हूँ कि स्वारी मैं थोड़ा clear करना चाहती क्योंके मैं कैसे इदारे में काम कर रही हूँ कि मैं यह काम कर रही हूँ हम लोग Post Conversion पे काम कर रहे हैं Minor Marriages पे काम कर रहे हैं और हम लोग इस पे भी कोशिश कर रहे हैं कि इंत्याजी कवानीन के खात्मे के लिए भी अपने जो पार्लिमेंटेरियंस हैं उनसे हम लोग कोशिश कर रहे हैं कहने की कि वो भी किसी तरीके से जिन पार्टी से उन्होंने टिक्रिट लिया उनको convince करें कि ये अकलियतों का सबसे बड़ा मसला तो ये है सबसे बड़ा problem ये है जो कि हाईलाइट किया ही नहीं जाता अब ये बहुत सारे लोगों ने Bishop John Joseph Shaheed की 25 जहादत के जशन मनाया है I'm really obliged so happy to see that लेकिन शायद Bishop John Joseph Shaheed Trust के लावा किसी और ने इम्त्याजी कवानीन के खात्मे के लिए बात नहीं की तो क्या ये तमहाए फिकर नहीं है हमारे के सबसाब आगे बढ़ते हैं असल भी शेर्च जो है एक अधारा है ये सियास्त में इन्वाल्व तो ब्राइरास इन्वाल्व नहीं हो सकता ठीक है एक तजर्बा हो गया हुआ है जब राइरास इन्वाल होगा है लेकिन जो एक प्रेपरेशन होती है लीडर्शिप जैसे डपार्टमेंट है उसमें करना या स्टैंड लेना स्टैंड जब आप मुलाकात कर सकते हैं वजीर आजम आपकी अप्रोच सदरता के सब आप ये भी तो कर सकते हैं कि हमारे राइट्स हमारी कम्यूनिटी के मिसाइल क्या है इनको हाल किया रहा है इसको सियास्त नहीं कहा जाता ठीक है ये भी नहीं कहूंगा कि मैं चर्च का कोई रोल नहीं है चर्च नहीं कह रहीं इंटरफेत Northern का इंटरफेता हरमनी का काफी result आता भी है कहीं नहीं आता, बहुत सारे जगह पे तका मूस्लिम डायन आक पहू हम पाय तक यह ले लेकिन की जगहे पहे रिजर्ट Also नहीं आहं आया , यह नहीं हम आघए tych जगहा का καई बलगू ही चछ नहीं किया लेकिन चर्च को एक्टिव हो के रूल अदा करना पड़ेगा और मैं एक तमाम देखने वालों को ये जरूर वाज़ा करूँगा कि बिशप जान जोजफ ने ऐसी रुआए डाली है उन्होंने ये नहीं कहा कि वो सिर्फ कैतलिक के लिए काम करेंगे जैसे शमसाब में भी कहा था कि पता करो कि कौन से चर्च से मैयो मसीश का तल्ड है तो उन्होंने ट्रा कि मुझे चर्च से नहीं तो वो ऑपन करते थे बिशप एल्गुजण्डर मलक जान मलक है उनके साथ तल्ड थे दूसरों के साथ एक बिशप सबगान का था तो ये एक फिरके की या कैतलिक की कतन यह बातनी के हम बात करें हम इत्वाइइ तहर पे कर रहे हैं कि जितने भी हमारी लीडर्शिप है। नहीं हो किसी भी स полезation कि सब्कों मिलके एक ह। चैनवर्टी के लिए मनाटी के लिए काम करना है कतन नहीं कि हम सारा बात करते हैं कि जी लाई चैनलिक वर जबर्टी करनी है इसकी पहले से अगाही दी आज जो चल रहा है तो सजाके साब एक मिनट में आप सारे इस गुफ्तगू को जरूर समेटिएगा कि हमारे लिए इनकी बरसी का 25 वी बरसी का मैसिज क्या हमें मैसिज क्या आता है जिस तरह हमने डिसकस की या अगर इसमें से कोई आप देखते हैं की पॉइंट आया हैं उसकी जरूर बात की जिएगा यह समझता हूं कि बिशप जांत की जो कुरबानी है हमें उसको रंग लाए वो कुरबानी तो हमें सब को मिलके अपना अपना कांटिबूशन डालना चाहिए ताकि चुकि उनकी कुरबानी या उनकी जो खाहश कोई ऐस बलके जैसे आपने देखा कितनी गुटन हो गई है मौशरे में वो हर कोई परिशान है और उसके असराथ जो के नजर आते हैं तो मैं समझता हूं कि हमें चर्च को जो सिवल और्गनाजेशन हैं सिवल सोसाइटी की उनको और वाकी हमारे जो पॉलिटेशन है खास तो पर हम सब को मिलके इस पर काम करने के ज़ूर था है चुके कैथलिक चर्च अगर डिरेक्ट वो हम कहते हैं जि दन्यावी काम नहीं कर रहे हैं लेकिन उसके कुछ ऐसे सोशल आम्स हैं जैसे काईतास हैं काईतास हैं हुँमेन टोटल हुमेन ड्वेलमेंट की बात कर रहा हैं जैस् मजभी खाने में जाफे के खिलाफ तो इतनी काम्याभी से हमारे काईतास के एनिमेटर, कैटिकिस्ट और सब लोगों ने बहुत मेनस से वो काम किया था तो मैं समझता हूँ कि चर्च को और सिवल सोसाइटी और बाकी जो पॉलिटिशन है इनको और दूसरी बात मैं यह कहूँगा कि हम जो अकलियत के लोग हैं, हम जिस बला पार्टी में हैं, चाहिए वो तहरीक इंसाम में हैं, पीपल्स पार्टी, मुस्लम लिग, गर्नून और जिसमें भी हैं, वो अपनी अपनी पार्टी में इसे बिशप साब के मिशन को लेके आगे चलें, उनको वो बकैदा एडवोकेसी करें, लॉबिंग करें, ताके इसको किसी तरीके से हमारा जो अल्टीमेट गोल था बिशप जोन जोजफ का, उसको हम काम्याबी से हम कनार कर सकते हैं, जी बहुत शुक्रिया, जी शमा साब आप क्या कहना चाहेंगे, जी बहुत शुक्रिया, सदाकेस ताब में काफी चीज़ों को बियान कर दिया है, और मेरा भी यही ख्याल है कि जो चर्चीज हैं हमारे, जितने भी चर्च हैं पाकिस्तान में, वो सब मिलका, अप अपने हर बंदे के साथ इस तरह की गुफ्दू करें, और अपने राइट के लिए जो है, वो काम करना शुरू करें, स्यासी तन्जीमों के जो नमाइंदे हैं, जो वहां पे रिप्रिजेंट कर रहे हैं, हम उन सब को भी ऑन बोर्ड लेकर चलें, ना सिरफ मसीहों को, बलक को किसी ना किसी तरीके के साथ जाए, वो मॉबलाइज किया जा सकता है, जो हमारी समाजी तन्जीमें हैं, पाकिस्तान में काफी समाजी तन्जीमें हैं और बड़ा अच्छा काम कर रही है, मजीद उनके साथ कोई एक डायलग किया जाए, उनके साथ कोई लाहे अमल तै किय ताकि हम फ्यूचर में जो है इस कोशिश को जो बिश्वजान ने की उसको जारी रख सके एक अलमिया जो हमारे सामने आ रहा है मैं बहुत उससे क्या कहले हैं खौफजदा हूँ खौफजदा इसलिए हूँ के पहले ये ये तलवार मसीयों के उपर लटकती थी अब तो अब क्लियत अक्सरियत का कोई परक नहीं रहा अब ये ये आग उनके घर तक पहुंच चुकी है और ये ये सिर्फ अथियार इस्तमाल करते हैं अब उन लोगों को भी खड़े हो जाना चाहिए जो अक्सरियत में हैं पाकिस्तान में वो इस पर बात करें किसी की शान या काम नही होती है कि एक बंदा अगर जेनी तौर पर ठीक नहीं है या उसको समझ नहीं है तो उसको कतल कर देने से किसी ने कोई दो बहुत बड़ा कमाल नहीं कर दिया और मैं श्क्पशुच साहिए कं को मौका मिलना चाहिए कि हाँ या ना करने का, किसी जादी के सामने पेश करने का मौकर मिलना चाहिए. तो बिश्ब जान एक पच्ची साल जो गुजर चुके हैं और जो उनकी लीडर्शिप का अर्सा था, वो एक बहुत खुबसूरत अर्सा था और हम आगे चलकर इस बात का वादा करते हैं और रादा करते हैं, कि सब मिलकार जहां जहां हम कोशिश कर सकें, स्यासी तौर पर, जहां जहां भी तालीमी अदारों के अंदर हम इस कोशिश को जारी रखेंगे, मुझे वो पातलाम की आयत बहुत खुबसूरत लग रही है, कि अच्छा चरवाहा अपनी बेड़ों के लिए जान देता है, तो ये बात है कि बिश्ब जान एक अच्छे चरवाहे थे, और उ उनकी जो कहे हुए अलफाज हैं, हम कोशिश करेंगे कि उन पर अमल करते हैं, बहुत शुक्त है, एक सेमसन भाई, मैं चारा था कि जैसे फारा जेम चननन साहब है, उदर काम कर रहे हैं, फादर खालदर रशीद आसी साहब हैं, हमारे मोसन फादर बोनी मेंडस साहब हैं, जेकब साहब, रुमाना बशीर, एवार्ड और्गनिजेशन, केर फांडेशन, सोसाइटी फा हुमन डवल्मेंट सेंटर, टॉबा टेकसिंग, जान स्रमाइकल साहब हो लीड कर रहे हैं, शहीद विशिप जान टरस्ट को, तो मैं समझता हूँ, इनको एक नेटवर्क के इस चर्च के साथ मिलके ये काम करें, तो मेरा ख्याल है कि हम कुछ बेहतर मूव कर सकते हैं, बिल्कुल, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात की, जीव सर्वस अहबा, बहुत अच्छी तज्वीस सदाज़त ने, शमस ने फेश की है, काम तो हर कोई अपने अपने हैं, और तभी तो हम चलते आ रहे हैं, तो ये बहुत अच्छा प्रोडक्टिव काम होगा, कि अगर हम लोग मिलकर, अगर हम मिलकर चलें, और सारे एकी प्रेटफॉर्म पे मुतहद हो जाएं, चर्च और दूसरे तारे और सिवल सुसाइटी, तो फिर कोई वजा ने होगी कि ये काम रुखे, तो मेरी ये दूआ है, कि ये काम आगे बढ़ता रहे, बहुत शुक्रिया, और शुक्रिया दा करता हूँ, सजात्वाद साहब जो अमेरिका से थे, और एक बहुत अच्छी खुब्सूरत उन्होंने, बागती पिशप साथ के साथी भी थे, उनके साथ क काम करने का मुक्वी मिला, इसी तरह शमाउन साथ, आपका भी बहुत शुक्रिया, तले भी आप हमारे साथ आ चुके हैं, और अक्सर आपके साथ बाचीत होती रहती है, बहुत शुक्रिया आपका सर्वत सबा, बहुत अच्छी बाते की, आप प्रैक्रिकल काम कर रही हैं, और अच्छी बात हुई और मैं यही बात कहते हुए दो जुमलों में आज के प्रोग्रम को वाइंड आप करता हूँ कि जिस हलात और वाकियात को या जिस कदर माशरे में शिद्ध बढ़ती जा रही है तो जो मजबी जमाते हैं उनको मजबी जमातों को चर्चिस को यह सोचना पड़ेगा कि इस शिद्ध पसंदी को कैसे खतम किया जा सकता है चर्चिस को रोल अदा करना पड़ेगा और पिर जिस तरह से लोग कानून को अपने हाथ में ले लेते हैं जलाओ गराओ कर देते हैं बगैर किसी नाकूमत ना किसी फोज या किसी का लहाज ने करते तो इस पर खास ध्यान देना पड़ेगा ताके माशरा फिर एक पूरा मन माशरा बने और अकलियते भी खुशाल रहें अकलियते हैं बलके नहीं हमेंने कहना चाहिए हमारा बहुत बड़ा पाकिस्टन बनाने में रोल है और हम खराज तहसीन पेश करते हैं इस पच्छेसमी परसी के मौका पर बिशप जान जोजफ शाब की शहादत के मौका पर और ये उनी की वज़ा है कि हम ये बात करते हैं कि हम राइट ले नाजरें जरूर आपको ये प्रोग्रम पसंद आया होगा और जरूर इस पे एक दफ़ा सोचिएगा ये सारा जो गेंद है आपके गोल में हैं तो खुदा आप साबका हामियो नासिर हो थैंक यू बहुत शुक्रिया हुआ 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 है हरे आली बंडड़ चोली बर के ले गया दुख वेड़े देविच्चिला के तुर गया सोचा वाले संखे ने रुख ला कौन अपनी जान गबान दाए इन साफ ली रादा पान दाए कौन चुकदाए सूली बोरादी कौन सुत्ती कौम जगान दाए तेर गोम दे दर्द ने बारद दाए पेर यसू सूली चारद दाए उस राते लोक निसार हों दे जित्थे कदम तेरे पैजान दे सब दुख अपनी चोली पाके तेरे दर्द आदे जान दे सन ए वार कदी ना ओड़े आ तूं ए प्यार ना है वे रोड़े आ तूं तूं एश रामनो छट देता रासूली वाली मललाई लई तूँ ए अपनी छिंदी कौम लई हर गल अपने ते चल लई तूँ सूली वलकला तुल पे आजे उन किसे ना दुख बुण गे आजे रभ डोला सैशन कोट अके जे जुलम दि किदरे अग पुझे ए लोकन माने करण देखी वोई ए ना दीदी कल सुने मजलूम अनूना अंग करो ए दुलम देखी इसे बंद करो जद हाकिम मूसी लेंदे ने फिर रब जलाल वकों दाए छे अत जुलम दा को जावे ओ आप जमीन ते आदाए तु दुखिया दी वरी आद सुड़ी जादर पर तु एन अजाब गई कौन अपनी जान गवान दाए इन साफली रौदा पान दाए कौन चुकदाए सूली पोरादी कौन सुत्ती कौम जगान दाए कौन साफली जां छोनल वरी नभ़न दाए वरी वकदाए लिए कौन खबो जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है शहीद अपनों में जोजर का नाब आता है नाम आता है जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है कलेश याक मुहाफेश दुलार साथी था मुसिबतों में दुखों में हमारा साथी था मुसिबतों में हमारा साथी था हर एक उसकी बड़ाई कहीत गाता है शहीद अपनों में जोजर का नाम आता है नाम आता है जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है हवार यान मसीरा ताहम नशी जोज़ा था कलबरी किरभाया कहा नशी जोज़ा हवार यान मसीरा कहां नशी जोज़ा था कलबरी किरभाया कहा जान शी जोज़ा जान शी जोज़ा वपाशका की अलाम उमीद लाता है शहीद अपन में जोज़ा का नाब आता है नाम आता है जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है वो आज तक भी हमारे दिरों में जिनदा है कि उसकी याद से अपना जहां ता बिनदा है जहां ता बिनदा है जहां ता बिनदा है गरीब लोगों को हो आज भी लुखाता है शहीद अपन में जोज़फ का नाब आता है जो दूसरों के लिए जान तक लुटाता है जो दूसरों के लुटाता है जो दूसरों के लुटाता है झाल झाल